हाय एवरीवन, तो आज मैं आपको उस चीज़ के बारे में बता रही हूँ जो हमारे समर्स में बहुत सारे हो जाते हैं। या कुछ छोटे छोटे जो दाने आते हैं हमारे फेस पे, pimples आ जाते हैं, उनके मार्क रह जाते हैं ना सारे, मतलब हमारा फिर चेहरा अच्छा नहीं लगता है उससे। तो मैं आपको इस चीज़ के बारे में आज बताऊंगी कि आपको अपने ये सब चीज़ कैसे रिमूव करने हैं, कैसे हटाने हैं। क्योंकि ये जो दाने हो जाते हैं ना, वो दाने धीरे धीरे ही जाते हैं, एकदम से नहीं जाते हैं। माथे पे तो फोरहेड पे हमारे बहुत सारे हो जाते हैं छोटे छोटे दाने। तो इन सबको आप कैसे रिमूव करोगे, कैसे हटाओगे, तो उसके लिए मैं आपको जो चीज़, जो पैक बताने वाली हूँ, स्पेशली मैं एक पैक बताने वाली हूँ जो मैं खुद अप्लाई करती हूँ। आपको यदि एकदम क्लियर स्किन चाहिए, स्मूथ सी स्किन चाहिए, तो आपको ये पैक लगाना ही चाहिए जो मैं आपको बताऊँगी। कुछ नहीं, इजी है, मिनटों में बन जाता है। चलो आप देख लो कि मैंने इसे कैसे बनाया है। आपको एक चम्मच नीम का पाउडर लेना है, Neem powder जो होता है उसमें थोड़ा सा honey डालना है और थोड़ा सा ही रोज़, एक चम्मच rose water डालना है, ठीक है। जो नीम होती है ना, वो क्या करती है ना, एंटी बैक्टीरियल्स पाए जाते हैं नीम्स में, तो वो ना हमारे pimples को, दाने को रिमूव करने में बहुत ज़्यादा हेल्प करती है। क्योंकि हम जैसे नीम का फेस वॉश यूज़ करते हैं या फिर कोई भी नीम उपटन लगाते हैं, तो वो वो किसके लिए होता है, हमारे इन इसी acne को, pigmentation को, दानों को रिमूव करने के काम ही आता है।
तो आपको कुछ भी नहीं करना, इसको लगा देना है। लगा देने के बाद इसको 10 मिनट तक सूखने रख देना है। सूख जाएगा तो फिर आप इसको या तो वॉश कर लेना या फिर आप इसको जैसे मैं रिमूव करें वैसे कर लेना। रिमूव करने के बाद आपको ना इंस्टेंट ग्लो मिलेगा इससे, क्योंकि नीम जो होती है वो हमारी स्किन के लिए तो यार बहुत ही ज़्यादा अच्छी होती है। क्योंकि मैं इसको हफ्ते में कई बार यूज़ करती हूँ। आप इसका रिज़ल्ट अभी देख ही रहे हो कि इतना अच्छा, मतलब एक ही बार में आपको कितना अच्छा इसका रिज़ल्ट मिलेगा। मुझे भी, मुझे जब ज़रूरत होती है कि मेरी टैनिंग हो गई है या फिर pimples के मार्क्स रह रहे हैं, तो मैं इसको हफ्ते में कर लेती हूँ। और आप इसका रिज़ल्ट देख ही रहे हो, एकदम इंस्टेंट ग्लो आ गया है मेरा। मैं आपको सब कुछ रियली दिखा रही हूँ। ग्लो आने के बाद मेरे जो दाने थे वो भी नहीं है अब, कोई पिंपल भी नहीं है मेरी स्किन में, और ना छोटे छोटे दाने बचे और ना कोई मार्क्स है। तो इन सब तो इन सबको आपको रिमूव करना है तो आपको ये पैक ज़रूर ही अप्लाई करना चाहिए अपने फेस पे। और मैं आपको आपको मैंने इस वीडियो में अब सारी चीज़ें बता दी हैं कि कैसे आपको अपनी स्किन अच्छी बनानी है, बेटर बनानी है, ये सारी चीज़ें, पिंपल सब, acne, pigmentation सब रिमूव करनी है। तो कब आपको ये हफ्ते में एक बार ही यूज़ करना है, एक या दो बार आप कर सको तो यूज़ करना। आपको वीडियो अच्छी हुई तो लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर देना। बाय।